जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DefenceGyan यूट्यूब चैनल। भारत का जो रक्षा मंत्रालय है आज उसने बहुत बड़ी घोषणा की और इस घोषणा के अंतर्गत भारत सरकार ने 101 जो हथियार हैं उनके आयात पर रोक लगा दी है, जो कि भारतीय सेना के काम में आते थे। तो ये बहुत बड़ा कदम है और सरकार का कहना है कि रक्षा क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए इन 101 जो हथियार हैं उनके आयात पर रोक लगाई गई है। प्रतिबंध के अंतर्गत जो मिसाइल्स हैं कई प्रकार की, कई प्रकार के जो हेलीकॉप्टर हैं और जो हल्के लड़ाकू विमान हैं और जो Transport Aircraft होते हैं उन पर भी रोक लगा दी गई है। अब वो भी बाहर से नहीं आएंगे और जो ट्रेनर जेट होते हैं वो भी नहीं आएंगे। कई प्रकार की जो मिसाइल्स हैं, कई प्रकार की जो रडार हैं और कई प्रकार की जो असॉल्ट राइफल हैं और उनके साथ साथ कई प्रकार का जो कारतूस हैं और जो गोला बारूद होता है कई प्रकार के, उन पर भी रोक लगा दी गई है। अब वो भी बाहर से नहीं आएगा। इसका मकसद ये है कि जो भारतीय कंपनियां हैं उनको ही टेंडर दिया जाएगा, इसमें प्राइवेट कंपनियां भी शामिल होंगी ताकि भारत में ही रोजगार पैदा हो। इस प्रतिबंधित लिस्ट में कई प्रकार के जो आर्टिलरी गन हैं उनको भी शामिल किया गया है और कई प्रकार की जो Satellite अभी तक भारत से बाहर बनती थी उनको भी प्रतिबंधित कर दिया गया है। अब वो भी बाहर से नहीं आएंगी, वो सारी की सारी जो है भारत में ही बनेंगी। तो कई प्रकार के जो असॉल्ट राइफल्स हैं, जैसे जैसे seven point six two into thirty nine M M की जो असॉल्ट राइफल होती हैं, जो कि खासकर ए के दो सौ तीन है, ए के सीरीज की जो असॉल्ट राइफल है वो होती हैं, वो भी अब बाहर से बन के नहीं आएंगी। और जो seven point six two into fifty one M M की जो असॉल्ट राइफल है, इस कैलिबर पर जो बेस्ड असॉल्ट राइफल है वो भी भारत से बाहर से बन के नहीं आएंगी। तो अभी तक जो ऑर्डर दिए जा चुके हैं वो तो आएंगे, लेकिन अब सन दो हज़ार बीस से सन दो हज़ार चौबीस के बीच में सारी जो ये प्रतिबंधित लिस्ट है इसके हथियार भारत में ही बनेंगे और सन दो हज़ार चौबीस के बाद कोई भी जो है हथियार नहीं आएगा। इसको एक तरीके से कहते हैं ना, एक चरणबद्ध तरीके से इसको लागू किया जाएगा। इस लिस्ट में असॉल्ट राइफल से लेके और जो टैंक्स हैं, कई प्रकार के जो हमारे देश के जो एयरक्राफ्ट हैं और जो हेलीकॉप्टर हैं उनको भी प्रतिबंधित किया हुआ है। आप खुद इस लिस्ट को देख सकते हैं, इसमें 101 आइटम दिए हुए हैं। मैं लिस्ट जो है पूरी स्क्रीन पर लगा दूंगा वन बाई वन, तो आप खुद देख लेना। आप पूछते हैं आपसे एक क्वेश्चन, क्या इस प्रतिबंध को लागू करना सही है या नहीं? एक तरीके से सही भी है और एक तरीके से गलत भी हो सकता है, क्योंकि अगर जो हमको प्राइवेट कंपनियां वो क्वालिटी नहीं बना के देती जो हमारी सेना को चाहिए, तो इससे हमारी सेना पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आपकी क्या राय है, क्या जो हमारे देश की प्राइवेट कंपनियां हैं, सरकारी कंपनियां हैं, वो जो पूरी क्वालिटी का जो सामान है हमारे देश की सेनाओं को सप्लाई कर पाएंगी या नहीं? आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस, हथियारों से रिलेटेड, इंडियन आर्मी से रिलेटेड, विदेश नीति से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।